Hello everyone, welcome and welcome back to another video. और आज के इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ rising of the shield hero का एपिसोड नंबर 20। तो वीडियो के शुरू में ही हमें एक जगह दिखाया जाता है जहाँ पे बहुत सारे टेंट और एकदम भर्ती सैनिक रहते हैं और वो वही जगह है जहाँ पे वो क्वीन रहती है। और हमें दिखाया जाता है कि वो जो क्वीन थी वो अपने आप को बैटल में जाने के लिए प्रिपेयर कर रही थी और तभी उसके पीछे जो स्पाई थी वो कहती है कि your majesty, अगर आप बुरा ना मानो तो मैं आपके जगह जा सकती हूँ वहाँ पर लड़ने के लिए। लेकिन तभी वो जो क्वीन कहती है वो कहती है कि नहीं, अगर अभी कुछ ज़्यादा चूक हो जाए तो सिर्फ मेलमार्क का ही नहीं बल्कि पूरा वर्ल्ड का सर्वाइवल में बहुत ज़्यादा तकलीफ आ सकता है और एक क्राइसिस हो सकता है, इसीलिए मुझे ही जाना होगा। और मैं अभी उतनी ओल्ड भी नहीं हुई कि वहाँ पे अभी मैं एकदम खड़े खड़े सारा न्यूज़ सुनूंगी, इसीलिए वो अपने आप को पूरी तरीके से प्रिपेयर कर लेता है और फिर वो बाहर जाती है और बाहर जाके जितने भी सैनिक थे सबको आदेश देता है कि उस धोखेबाज थ्री हीरो चर्च के पोप को हमें किसी भी तरह से हराना ही होगा। और ये सुनने के बाद जितने भी सैनिक थे सब एकदम जोश में आ जाते हैं और कहते हैं कि हाँ बोल के चिल्लाते हैं। और तभी वो जो क्वीन थी वो एकदम आदेश देता है कि जल्दी से चलो कैपिटल की तरफ। और जो क्वीन थी वो अपने मन ही मन कह रहे थी कि शील्ड हीरो मेल्टी तुम दोनों और थोड़ी देर के लिए सर्वाइव कर जाओ। और उसके बाद हमें सीन चेंज होता है और हमें वही सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो सब कोई हीरोज़ वगैरह थे और उसके ऊपर से जो पोप था वो एकदम खड़ा था और उसके जितने भी फॉलोअर्स थे एकदम उसके पीछे खड़े थे और उसको पूरा घेर के रखा था। और वो जो पोप था वो एक बहुत ही गंदा वाला स्माइल दे रहा था और वो फिर एक बहुत ही high level multi cluster defence का एक मैजिक स्पेल करता है जिसकी वजह से पीछे से एक बड़ा सा आग का गोला टाइप का चीज़ आसमान में चला जाता है। और वो कोई आम स्पेल नहीं था, वो जो आग का गोला था वो बढ़ने के आसमान में जाने के बाद पूरा एरिया एकदम काला हो जाता है और वहाँ से कुछ ऐसी मैजिकल पावर आता है जिसकी वजह से एक पूरा एक सोने का एकदम हॉल टाइप का बन जाता है जो कि पूरे एरिया को कवर कर लेता है। और जो पोप था वो एकदम उसके बीच में खड़ा था। और ये देखने के बाद जो स्वॉर्ड हीरो जो बो हीरो होता है वो अपने आप से अपना जितना भी बड़ा स्पेल है वो अटैक करने लगता है वो लोग, लेकिन वो जो पोप है उसको कोई भी फर्क नहीं पड़ता। उसका डिफेंस इतना ज़्यादा पावरफुल था कि पोप के शरीर तक भी वो अटैक नहीं जाता था। तभी नाफुमी फिलो और रफ्टालिया को बोलता कि फिलो रफ्टालिया जल्दी जाओ, लेकिन तभी जो पोप था वो अपने उस तलवार से पूरा एक आग का लहर ला देता है। लेकिन तभी वो जो फिलो थे उसको एकदम डॉच करके उसकी तरफ आगे बढ़ता है और रफ्टालिया को एकदम पोप के ऊपर गिरा देता है और रफ्टालिया जाकर उसको अपने तलवार से अटैक करता है और वो जो पोप था वो एकदम पीछे चला जाता है। लेकिन तभी हमें दिखाया जाता है कि ये जो पूरा प्रिजन बना है ये और जो पोप का जो तलवार है और इवन जो पोप का खुद का पावर है वो सब उसके फॉलोअर्स से आ रहे थे। उसके जितने भी फॉलोअर्स थे वो सब अपना मैजिकल पावर और सोल गिफ्ट कर रहे थे, जिसकी वजह से कि वो जो शील्ड था वो और भी ज़्यादा पावरफुल हो रहा था और अगर कोई भी डैमेज हो रहा था वो सब कुछ हील हो जा रहा था। और तभी जो नाफुमी था वो नाफुमी फिलो के ऊपर बैठता है और कहता है कि फिलो जल्दी चलो, और तभी जाते वक्त वो मोटे आंसू को भी उठा लेता है और मोटे आंसू को बोलता है कि जब भी तुम उसके करीब जाओगे तुम मेरे ऊपर अटैक करना। और फिर वो दोनों एकदम ऊपर चला जाता है और जैसे ही वो लोग हवा में रहते हैं मोटे आंसू एकदम जो शील्ड हीरो की तरफ अटैक करता है और शील्ड हीरो अपना रेड शील्ड से पूरा पावर निकाल लेता है और जितना भी आग का लहर था वो पूरा पोप के ऊपर दे मारता है। लेकिन जो पोप होता है उसका पूरा शरीर जलने लगता है, लेकिन वो फिर भी वहाँ पर खड़ा होकर हंसता है। और ये देखने के बाद ही नाफुमी काफ़ी ज़्यादा डर जाता है। लेकिन तभी जो पोप है वो कहता है कि ये जो एरिया है इसके अंदर तुम्हारा कर्स पावर काम नहीं करने वाला क्योंकि ये गॉड ने ब्लेसिंग से बनाया हुआ है। और ये सब सुनने के बाद ही वो जो पोप था वो अपने तलवार से एक इतना ज़्यादा जोर का लहर लाता है जिसकी वजह से नाफूमी और जो मोटे था वो एकदम उड़ के गिरते हैं। और तभी जो पोप था वो बाहर खड़े बिशप को ऑर्डर देता है कि तुम मेरे फॉलोअर्स को बोलो कि वो लोग और भी ज़्यादा प्रेयर करें और वो लोग अपना माना मुझे और भी दे। और ये सुनने के बाद ही जो बिशप था वो कहता है कि सर ऑलमोस्ट वन थर्ड का जो माना था वो ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, अगर अगर इतना ही वो लोग देने लगे तो उनका जान खतरे में आ सकता है। लेकिन तभी वो पोप कहता है कि उनका जान खतरे में आ सकता है तो क्या ये कोई प्रॉब्लम है? और ये सुन के वो बिशप एकदम शॉक्ड हो जाता है। और तभी वो जो पोप था वो उसको मैनिपुलेट करते हुए कहता है कि ये भगवान और डेविल के बीच में लड़ाई है और इसमें अगर कोई शहीद हो गया तो वो सबसे आ, आ, मतलब अच्छा और सबसे बढ़िया काम रहेगा। और ये सुन के जो बिशप था वो उनको और भी ज़्यादा ऑर्डर देता है कि जल्दी से और भी ज़्यादा अपना माना दो। और जैसे ये सब करता है वहाँ फिर से सीन एकदम प्रेजेंट में आता है और वो जो रफ्तालिया थी वो कहती है कि ये इतना ज़्यादा गंदा आदमी कैसे हो सकता है, और इसके बाद भी लोग इसे फॉलो करते हैं। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वो जो शील्ड जो टोटली बना हुआ था वो और भी ज़्यादा पावरफुल बन रहा था और वो और भी खतरनाक बन रहा था। और तभी हमें दिखाया जाता है कि उस तरफ जो भी फॉलोअर्स थे उन वो लोग इतने ज़्यादा कमज़ोर हो जा रहे थे कि वो लोग एक एक से बढ़ के एक सब गिर जा रहे थे नीचे। और उसके बाद फिर से सीन प्रेजेंट में आता है और हमें दिखाया जाता है कि जो हीरोज़ है वो कहता है कि इसके बाद ज़रूर से काफ़ी खतरनाक वाला हमला आने वाला है। और उसके बाद जो मोटेयासु कहता है वो कहता है कि क्या तुम्हारा शील्ड कुछ कर नहीं सकता, और तभी वो कहता है कि तुम्हारा शील्ड काफ़ी ज़्यादा ओवर पावर्ड है, इसके बाद तुम कुछ कर नहीं सकते क्या। और तभी जो रैन है वो कहता है कि तुम हमसे ज़्यादा अंडर लेवल हो लेकिन फिर भी तुम हमारे से भी ज़्यादा मेहनत कर पा रहे हो, तुम कुछ तो ज़रूर कर सकते हो। और ये सब सुनने के बाद ही नाफुमी उसको कुछ बताने जा रहा था लेकिन तभी उसको कुछ तो स्टक होता है, उसके माइंड में फिर से सब कुछ उसका सिस्टम एकदम रेड हो जाता है और उसका फिर से वही कर्स पावर आने का कोशिश करता है। लेकिन तभी वो सोचता है कि कैसे जो क्वीन थी उसने मना किया था कि ये कर्स पावर यूज़ ना करने के लिए, इसीलिए वो अपने आप को तो मनाता तो है लेकिन फिर वो कहता है कि चलो यही शायद लास्ट ऑप्शन रहेगा मेरे पास। और वो कहता है कि ये गैम्बल जैसा होने वाला है लेकिन अगर हो गया तो यही काम आएगा। लेकिन तभी रफ्तालिया पूछते है कि मास्टर क्या आप उस कर्स पावर को यूज़ करने वाले हो? और नाफरी में कहता है कि हाँ मैं उसी को यूज़ करने वाला हूँ क्योंकि मैं पहले भी जब यूज़ किया था मैं फ़ाइन था और मैं प्रोबेबली सोचता हूँ कि इस बार भी मैं फ़ाइन ही रहूँगा। और ये सुनने के बाद जो नाफुमी और फीलो थी वो कहते हैं कि ओके हम आपके ऊपर बिलीव करते हैं। और फिर नाफुमी बुलाता है अपने रेज शील्ड को, उसके फिर से वो एक अलग ही दुनिया में चला जाता है जहाँ पे जो ड्रैगन था वो उसके ऊपर वश करने की कोशिश करता है। वो उसको हर एक चीज़ बताता है जिसकी वजह से कि उसको गुस्सा आ जाए और कहता है कि तुम एकदम परफेक्ट चॉइस किए हो। और जो नाफुमी था उसके पूरे बॉडी में फिर से वो लाल रंग का ये हो जा रहा था और वो एकदम चीखता है, उसका जो पूरा एंगर है वो एकदम से उसके दिल में आ जाता है। और जितना उसका एंगर बढ़ रहा था उसके शरीर का जो शील्ड था जो आर्मर था वो उतना ज़्यादा ट्रांसफॉर्म हो रहा था। नाफुमी मन ही मन कह तो रहा था कि मैं इस ड्रैगन का एंगर को अपने ऊपर हावी नहीं होने दूंगा, लेकिन वो जो ड्रैगन था वो फिर उसको जितना भी चीज़ें हुआ था वो सब फ्लैशबैक में दिखाता है कि कैसे उसके साथ ना ज़्यादा नाइंसाफ़ी हुआ था। और उसके बाद जो नाफुमी था वो एकदम से उसके बहकावे में आ जाता है और वो जितना भी उसका दिमाग था वो सब खो बैठता है और बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है।
और उसका पूरा बॉडी फिर से एक बार ट्रांसफॉर्म हो जाता है और एक खतरनाक जैसे। और वो कहता है कि अभी मेरा जितना भी लास्ट ड्रॉप ऑफ एंगर है मैं सब अपने दुश्मन के ऊपर निकाल दूंगा, सब कुछ निकाल दूंगा। लेकिन तभी नाफ्लूमी नाफ्लूमी अपने मन ही मन सोचता है कि नहीं, मैं मैं उसके बहकावे में नहीं आ सकता, मेरा ये पावर मैं मैं ये नहीं कर सकता। लेकिन तभी वो फिर से सब कुछ उसको समझाया जाता है कि कैसे ये जो कर्स पावर है ये उसको मदद किया था, तुम अपने इस रेज पावर से हर एक दुश्मन को हरा सकते हो। और ये सब वो जैसे ही सोच रहा था उसका हाथ फिर से ट्रांसफॉर्म हो जाता है और उस पूरा हाथ कवर्ड हो जाता है, उसका जो आर्मर था वो और भी ज़्यादा चेंज हो जाता है और वो कहता है कि और ज़्यादा पावर चाहिए मुझे, और भी पावर चाहिए और मेरे रास्ते में जो कुछ भी आएगा मैं सब कुछ नष्ट कर दूंगा, मैं सब कुछ आग लगा दूंगा, मैं पूरी तरीके से उसको बर्न कर दूंगा। और उसके बाद फिर से नाफ्लूमी का आँख एकदम लाल हो जाता है और उसके शील्ड में आग लग जाता है और ना केवल उसके शील्ड में बल्कि उसके पूरे बॉडी में आग लग जाता है। और जैसे ही उसके बॉडी में आग लगता है वो उसके उसके पोप की तरफ आगे बढ़ने लगता है। और ये सब देखने के बाद जो बाकी के हीरोज थे वो बहुत ज़्यादा डर गए थे, लेकिन नाफ्लूमी उसकी तरफ आगे बढ़ ही जा रहा था। लेकिन जो रफ्टालिया थी वो काफ़ी ज़्यादा उसको देख के इमोशनल हो गई थी, लेकिन नाफ्लूमी उसकी तरफ आगे बढ़ ही जा रहा था और कह रहा था कि मैं जला दूंगा, मैं मेरे रास्ते में जो कुछ भी आएगा मैं सब चीज़ को जला दूंगा। और ये सब वो बोल के आगे जा ही रहा था कि अचानक से वो एकदम स्टक हो जाता है। वो आगे बढ़ने की कोशिश करता है लेकिन वो आगे नहीं बढ़ पाता और वो एकदम पीछे घूम के जो उसको रोक रहा था उसको मारने की कोशिश करता है, लेकिन तभी उसे एक वॉइस सुना देता है और वॉइस सुनाई देता है और वो घूम के देखता है कि ये और कोई नहीं बल्कि फीलो का वॉइस है। और उसके बाद ही जो नाफ्लूमी था उसको रफ्टालिया का आवाज़ सुनाई देता है और रफ्टालिया उसको याद दिलाता है कि कैसे वो लोग एक जर्नी में थे। और ये सुनने के बाद ही नाफ्लूमी कहता है कि क्या जर्नी, और उसके बाद उसको सब कुछ याद आता है और जो रफ्टालिया थी वो उसको सब कुछ याद दिलाता है कि जब उसको नाफ्लूमी ने खरीदा था उस वक्त से रफ्टालिया काफ़ी ज़्यादा दुखी थी और काफ़ी ज़्यादा डरी हुई थी, लेकिन नाफ्लूमी ने उसको इतनी अच्छी तरीके से ट्रीट किया और उसको हर एक चीज़ सिखाया जो कि उसको ज़रूरत था और इसी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा खुश है। और उसके बाद फीलो फिर से कहता है कि मास्टर आपने मुझे रेस किया था उस मोमेंट से जबकि मैंने एकदम जन्म लिया था, आपने मुझे वैगन भी दिया था, आपने मुझे वो हर एक चीज़ दिया था जो कि मुझे खुश करता है और जो कि मैं मुझे पसंद है और आप तो सबसे अच्छे हो। और तभी जो मेल्टी थी वो मेल्टी भी कहती है कि आप काफ़ी ज़्यादा ज़िद्दी थे, आपने कभी भी मेरा बात नहीं माना, लेकिन जब आपने प्रॉमिस किया था कि आप मुझे बचाएंगे तो आपने मुझे बचाया भी था, जिसके लिए मैं काफ़ी ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ और मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ। और जैसे वो ये सब सोचता है नाफ्लूमी देखता है कि उसके सामने रफ्टालिया, फीलो और जो मेल्टी थी वो एकदम थी और वो दोनों उसके एकदम करीब आ रहे थे। और तभी जो रफ्टालिया थी वो कहती है कि मैं आपका स्वॉर्ड हूँ और मैं हमेशा आपका स्वॉर्ड रहूँगी। और फीलो कहता है कि हम हमेशा अपना जो दुख और दर्द है वो लोग हम बांट लेंगे। और तभी जो मेल्टी कहती है वो कहती है कि मैं हमेशा आपके साथ रहूँगी और जितना भी पेन है वो सब शेयर कर लूँगी। और तभी ये वो लोग एकदम करीब आते हैं और जो नाफुमी का जो शील्ड होता है उसमें से जो एकदम कर्स पावर था वो चला जाता है, उसके शील्ड से वो जो आग था वो बुझ जाता है और नाफुमी काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और उसका आंखों से एकदम आंसू टपकने लगता है। फिर नाफुमी को होश आता है और वो सामने देखता है कि उसका हाथ और पैर पकड़े हुए मेल्टी, फिलो और रफ्टालिया थी और वो देखता है कि वो लोग को काफ़ी ज़्यादा चोट आया था क्योंकि जो आग था वो सबको डैमेज कर रहा था। और उसके बाद ही रफ्टालिया कहती है कि thank God कि आपको होश आ गया। और ये सुनने के बाद ही जो नाफुमी था वो उनके तरफ देखता है और वो फिर से बहुत ज़्यादा गिल्ट फील करता है और कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा सॉरी हूँ, मैंने तुम लोग को फिर से चोट पहुँचाया, तुम लोग का जान फिर से जोखिम में डाला। और उसके बाद रफ्टालिया कहती है कि नहीं, आपने जो रास्ता लिया है वो डेफिनेटली राइट है और हम आपके साथ हमेशा रहेंगे। और फिर जो मेल्टी थी वो कहती है कि लेकिन अभी हम एक वॉर के बीच में हैं और हमें जल्दी से कोई प्लान बनाना होगा। और ये सुन के जो नाफुमी था वो फिर से बाकी के तीन हीरोज़ की तरफ देखता है और कहता है कि सुनो, मुझे तुम लोग का हेल्प चाहिए। और ये सुन के जो बो हीरो होता है वो कहता है कि क्या नाफुमी ये कह रहा है। और उसके बाद नाफुमी एकदम अपना सर झुकाता है और कहता है कि प्लीज़ मुझे तुम लोग का हेल्प चाहिए, हमें इस चीज़ को एक बार शॉट देना ही होगा, मुझे पता नहीं कि ये चीज़ काम करेगा या नहीं, लेकिन हमें ये ज़रूर से एक बार ट्राई करना होगा। और ये सुन के जो मोटे आंसू होता है वो कहता है कि ठीक है, मैं ज़रूर से करूँगा और हमें ये प्रूफ करना ही होगा कि जो फ्रेंडशिप का पावर है वो सबसे ज़्यादा ताकतवर होता है। और ये लोग ये सब बात कर ही रहते हैं कि तभी वो लोग देखते हैं कि ऊपर से जितना भी जो माना होता है वो सब आके उसके स्वॉर्ड में मिल रहा था। और जो पोप था वो कहता है कि लगता है कि तुम लोग किसी चीज़ में बिजी हो, लेकिन अभी तुम लोग का वक्त आ गया है। और वो कहता है कि good bye devil of the shield. और उसका जो तरवाल था उससे इतना खतरनाक एक बीम निकलता है जो कि एकदम पूरा धुंधला कर देता है एरिया को, लेकिन नाफुमी अपने शील्ड से उसको पूरी तरीके से प्रोटेक्ट करता है। और ये देखने के बाद ही जो पोप है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और कहता है कि तुम वैसे तो डेविल ऑफ द शील्ड हो, लेकिन जो तुम्हारा पावर है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है क्योंकि तुमने पूरा फुल कैथेड्रल का फुल पावर को झेल लिया। और उसके बाद नाफुमी कहता है कि इमेंस पावर के साथ काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी आता है, लेकिन तुमने क्या किया, तुमने अपने जितने भी फॉलोअर्स थे उनका जान ले लिया अपने फ़ायदे के लिए और तुम्हें इसके लिए पे करना ही होगा। और ये सुन के जो पोप था वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है और उसके बाद वो सबको वो सबको बोलता है कि सबको मिलकर अटैक करो और सबको एकदम रेडी हो जाता है। और तभी जो बो हीरो होता है वो बो हीरो अपने तीर से जो उसको वार करने लगता है। वो पहले तो थोड़ा डिफेंस करता है, लेकिन बो हीरो फिर से तीर चलाता है और उसका जो डिफेंस है उसको तोड़ देता है। और तभी जो फिलो और रफ्टालिया था वो दोनों उसके एकदम करीब चला जाता है। इवन जो मेल्टी और बाकी के लोग थे वो लोग भी अपना वाटर से उनको अटैक कर रहा था और तभी वहाँ पे मेल्टी जाके उसको फिर से अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन उस बार जो पोप था वो उसको रोक लेता है और कहता है कि इस बार मैं वो नहीं होने दूंगा। लेकिन तभी मेल्टी कहता है कि लेकिन हम तो एक प्रॉप है, हम तो मेन अटैक है ही नहीं। और तभी साइड से स्वॉर्ड हीरो आ जाता है और स्वॉर्ड हीरो पोप के एकदम मार देता है। पोप को पहले थोड़ा तो कमजोरी महसूस होता है, लेकिन वो फिर से खड़ा हो जाता है। और तभी उस तरफ सोफिया और स्पेयर हीरो मिलकर एक कॉम्बो अटैक की प्रिपरेशन कर रहा था और वो अपना जो भाला था उसको एक जैवलिन की तरफ बना लेता है और उसको एकदम फुल पावर में लेके उसकी तरफ फेंक देता है। और वो डायरेक्टली जाके वो पहले तो वो जो पोप था वो शील्ड बना लेता है, लेकिन उसको हर एक शील्ड तोड़ देता है और डायरेक्टली जाके वो पोप के एकदम सीने में लगता है। और ये देखने के बाद जो मोटासो होता है वो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है। और तभी नाफ्लूमी फिलो के ऊपर बैठता है और एकदम जल्दी से उसके तरफ बढ़ता है। और ये देखने के बाद ही वो पोप कहता है कि ये फ्लेम उसको पूरी तरीके से बर्न कर देना चाहिए और उसके तलवार से काफ़ी खतरनाक फ्लेम एक पूरी ईगल के रूप में आता है उसके तरफ, लेकिन जो फील होता है उसको एकदम डॉच कर लेता है। और तभी वो दोनों मिलकर एक ऐसा कॉम्बो स्किल बनाता है जिसकी वजह से कि वो जो पूरा ईगल है उसको नाफ्लूमी अपने शील्ड में सोक कर लेता है। और जैसे ही वो अपने शील्ड में उस पूरे पावर को एब्जॉर्ब कर लेता है वो उस पावर को वापस पोप की तरफ मारता है, लेकिन इस बार एक ड्रैगन के फॉर्म में, और वो आग जाके डायरेक्टली पोप के ऊपर लगता है। वो पोप एकदम नीचे गिर जाता है, लेकिन थोड़ी देर बाद ही अचानक से वो जो पोप था वो फिर से खड़ा हो जाता है। और ये सब देखने के बाद जितने भी हीरोज थे वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाते हैं। और उसके बाद जो स्पेयर हीरो होता है वो अपने से कुछ अटैक करता है, लेकिन वो जितना भी अटैक होता है वो पोप उसको रोक लेता है, इवन उसको एकदम वापस रिटर्न कर देता है। जो देखने के बाद जो स्वॉर्ड हीरो होता है वो पोप के पास जाता है, लेकिन पोप उसके साथ बहुत ही ईजिली लड़ लेता है और उसको एकदम दूर फेंक देता है। और ये सब देख के मोटू कहता है कि नहीं, ये नहीं हो सकता, उसका जो स्पेयर है वो मेरा एडवांस स्किल को भी कॉपी कर पाता है। और उसके बाद वो जो पोप होता है वो पोप कुछ तो प्रे करता है और उसके बाद कहता है कि अभी तुम सबको एकदम क्लीन करने का वक्त आ गया है। और वो एक बहुत ही खतरनाक तीर निकालता है और वो तीर वो उसके तरफ तो नहीं बल्कि वो जो मेन सेंटर था उस पूरे केज का वहाँ पे मारता है। और जैसे ही वो वहाँ पे मारता है एक बहुत ही रोशनी फैल जाता है। और जैसे वो नाफुमी और बाकी सब आंखें खोल के देखते हैं तो वो जो केज था वो कम्प्लीटली चेंज हो चुका था। और वहाँ पे एक खतरनाक वाला इल्यूशन था जहाँ पे हर एक जगह पे वही पोप नज़र आ रहा था। और फिर वो पोप तीर से वार करता है और हर एक जगह से तीर का वार आ रहा था, जो कि हीरोज़ को काफ़ी ज़्यादा तंग कर रहे थे क्योंकि कोई एक स्पेसिफिक जगह नहीं था जहाँ से तीर नहीं आ रहा था। और जैसे ही वो लोग ये सब देखे वो लोग काफ़ी ज़्यादा घबरा रहे थे, लेकिन तभी नाफ्लूमी ने डिटेक्ट कर लिया कि कहाँ पे असली पोप है। और वो जो असली पोप था उसको नाफ्लूमी ढंग से स्कैन भी नहीं कर पा रहा था। और तभी वो पोप अपने हाथ में एक बहुत ही खतरनाक जो सबसे पावरफुल तीर होता है वो लेता है और वो कहता है कि अभी मैं तुमको ख़त्म कर देने वाला हूँ, तुमको ऐसे जलाऊंगा कि तुम्हारा जो ऐश रहेगा, जो अंतिम चीज़ रहेगा वो भी नहीं रहेगा, इवन तुम्हारा जो एग्जिस्टेंस है वो भी यहाँ से पूरी तरीके से गायब हो जाएगा। वो अपना तीर को लॉन्च करने ही वाला था और तभी हमें दिखाया जाता है कि कोई तो मैजिक स्पेल कर रहा था और वो और कोई नहीं बल्कि मेलरमार्क की क्वीन थी। वो अपने घोड़े के ऊपर बैठ के ही मैजिक स्पेल की और पूरे नेचर को ऑर्डर दिया कि वो जो पोप है उसके अराउंड एक आइस का केज बन जाए जिसमें कि वो पूरी तरीके से स्टक हो जाए। और वही हुआ, जो पोप था उसको पूरी तरीके से आइस ने एकदम कस के बांध लिया, जिसकी वजह से वो जो पोप था वो एकदम स्टक हो गया। और जो पोप था वो कहता है कि नहीं, ये नहीं हो सकता, ये मैजिकल पावर इस केज के अंदर कैसे आ सकता है। और उसके बाद वो ये देखने के बाद जो नाफुमी था वो वो सोच लगता है कि हाँ यही परफेक्ट टाइम है। वो फिर से अपने रेज शील्ड को बुला लेता है। उसका जो डिस्प्ले था वो ढंग से काम भी नहीं कर रहा था, लेकिन जो नाफुमी था वो गुस्से से कह रहा था कि तुम फुलिश सिनर, अब मैं तुमको पनिश करूंगा, मैं तुम्हारा जो मांस है ये भगवान को चढ़ाऊंगा, तुम्हारा जितना भी पेन होगा वो मैं भगवान के लिए एक ऑफरिंग बनाऊंगा। और उसके बाद जो नाफुमी है वो सारा पावर सोक करता है अपने शील्ड में, और जैसे ही वो सोक करता है उसका जितना भी शरीर का अंग है हर जगह एकदम फट जाता है और वहाँ से एकदम ब्लड निकलने लगता है। जैसे ये होता है सब कोई देख के एकदम हैरान रह जाता है। उसका जो ब्लड था वो एकदम नीचे पूरा फैल जाता है, लेकिन उसी तरफ जो पोप था वो अपने उसी वेपन से उस आयरन को तोड़ देता है और उसकी तरफ हंसते हुए कहता है कि हाँ देखो तुम अपने ही पावर में कंज्यूम हो गए, तुम मुझे क्या ही हराओगे। और तभी जो खून था वो एकदम मिट्टी में एकदम सूख जाता है और जो पोप था वो उसको अटैक करने ही वाला था कि तभी जो मिट्टी होता है वो मिट्टी एकदम से फट जाता है, मिट्टी के बीच से खून निकलने लगता है और खून के बीच से एक, एक ऐसा क्रीचर निकलता है जो कि ना ड्रैगन था ना ही कुछ, लेकिन एक ऐसा खतरनाक क्रीचर निकलता है जो कि उस पोप को पूरे अपने मुंह के अंदर जकड़ लेता है। वो पोप किसी भी तरह से अपना वेपन से उसको मुंह को बंद होने से रोकता है और कहता है कि नहीं मैं तो पोप हूँ, मुझे तो भगवान ने भेजा था, तुम मेरे साथ ये नहीं कर सकते। लेकिन वो जो मॉन्स्टर था वो इतना ज़्यादा ताकतवर है कि उसका जो वेपन था उसको वो तोड़ देता है और वो जो पोप था वो एकदम उसके मुंह के अंदर घुस जाता है और जैसे ही वो दांत बंद करता है वो पोप एकदम से ख़त्म हो जाता है और वो उसका जितना भी खून था वो एकदम चारी ओर फेंकने लगता है और फिर वो जो क्रीचर था वो फिर से एकदम ज़मीन के अंदर घुस जाता है। और ये सब देखने के बाद ही सब कोई काफ़ी ज़्यादा हैरान था। और तभी वो जो मैजिकल केज बना हुआ था वो मैजिकल केज आराम से डिसअपेयर होने लगता है और जैसे ही वो डिसअपेयर होता है बाहर खड़े उसका जो फॉलोअर और वो बिशप वो एकदम चौंक जाता है और कहते हैं कि नहीं ये नहीं हो सकता, वो कैथेड्रल और पोप वो नहीं हार सकते। और तभी वहाँ पे ऊपर से जो क्वीन थी वो आ जाती है और कहती है कि ये जो बैटल है ये ओवर हो चुका है और तुम अपना हार को मंजूर कर लो और तुम अपना आप को सरेंडर कर दो। और वहीं पे हमें दिखाया जाता है कि जितने भी हीरोज़ थे वो कहता है कि अच्छा तो ये क्वीन का फोर्स है, लेकिन उसी तरफ में जो रफ्तालिया थी वो नाफुम के एकदम बगल में जाके बैठी थी और कहती कि ना मास्टर आप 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 नहीं आप नहीं मर सकते, आपको ज़िंदा रहना ही होगा। और तभी जो मेल्टी थी वो कहती है कि इस स्किल को अपडेट करने के लिए नाफुमी का काफ़ी ज़्यादा ब्लड चला गया, इसका मतलब कहीं ये तो नहीं कि हमारे जान बचाने के लिए नाफुमी ने अपना, लेकिन तभी जो रफ्तालिया थी वो एकदम रोने लगती है और कहती है कि नाफुमी आप आपको आंसर करना ही होगा। उसी तरफ जो फीलो थी वो भी काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है और वो लोग ऐसे रोने लगती है कि तभी वहाँ से आवाज़ आता है कि रुक जाओ, शील्ड हीरो नहीं मरी है। और तभी वो लोग देखते कि वहाँ पे और कोई नहीं बल्कि वो क्वीन आती है। और जैसे ही वो क्वीन आ जाती है और वो कहती है कि मैं काफ़ी ज़्यादा सॉरी हूँ कि मैं सही टाइम पे नहीं आ पाई, लेकिन नाओफुमी को कुछ नहीं होने वाला। और ये सब नाओफुमी जैसे ही सुना वो बहुत ही कमज़ोर था और वो एकदम से अपना सर उठाया और आंखें खोल के देखा और वो एकदम से धीरे आवाज़ में बोला कि तुम तुम। और तभी वो जो क्वीन थी वो अपने आप को एक्सप्लेन करे कि हाँ मैं हूँ द क्वीन ऑफ मेलरमार्क। और जैसे ये हुआ नाओफुमी उसकी तरफ देखता ही रहा और यही पे आज का एपिसोड खत्म हो गया। So thank you guys for watching this video. और मैंने तुमको कहा था कि आज से जो भी वीडियोस आएंगे, मतलब कल से जो भी वीडियोस आएंगे वो सब खतरनाक होने ही वाले हैं। तो तुमने देखा कि ये वीडियो कितना ज़्यादा खतरनाक था। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। तो till then bye bye, stay safe.